वाल्मीकि डाकू थे, उन्हें ज्ञान का बोध हुआ तो महर्षि बने। पहले इतिहास किया था उसे छोड़ो, हमारे यहाँ भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये बात कही BJP के प्रदेश अध्यक्ष Madan Rathore ने। राठौड़ ने हाल ही में सांभर लेक के पालिका अध्यक्ष बालकिशन जांगीड़ को BJP की सदस्यता दिलाई। इस सदस्यता पर सवाल उठाए गए तो जवाब में राठौड़ ये बोले। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल बालकिशन जांगीड़ भ्रष्टाचार के आरोपों में जेल जा चुके हैं और हाल ही में वो BJP में शामिल हुए। इस कदम पर उठे सवालों के जवाब में राठौर महर्षि वाल्मीकि की मिसाल देते हुए बोले कि पहले के कामों को भूलकर सही मार्ग पर चलने वालों को मौका मिलना चाहिए। कल किया था उसे भूल जाओ। राठौर ने साफ किया कि अगर कोई पहले के पाप छोड़कर आता है और सही मार्ग पर चलता है तो उसे पुण्य प्राप्ति का अवसर मिल सकता है। हम भ्रष्टाचार को कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे, चाहे कोई भी व्यक्ति हो। सुनिए राठौर क्या कुछ बोले।
इतिहास पढ़ा कि नहीं पढ़ा? महर्षि वाल्मीकि पहले क्या थे? डाकू थे। लेकिन जब उनको ज्ञान का बोध हुआ तो वो महर्षि बने। महर्षि, इससे बड़ा और क्या हो सकता है? तो हमारे यहाँ तो इस बात को तो हमको समझना ही पड़ेगा कि कल क्या था उसको भूल जाओ। हमारे यहाँ आया है, हम जीरो टॉलरेंस, भ्रष्टाचार पर कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे और कानून कानून का काम करेगा। कानून में जिसको सजा मिलनी है सजा मिलेगी, कानून के ऊपर तो कोई नहीं।
नीचे वाले लोगों से क्या धुलाई हो जाती है?
देखिए, शुद्धिकरण हर कोई का होता है। मैंने वाल्मीकि का उदाहरण आपको दिया, नहीं एक मिनट, मैंने वाल्मीकि का इससे बड़ा उदाहरण आपको क्या दूं मैं? करेंगे, कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। कोई भी आए, लेकिन अपना आप को जो पहले के पाप है वहाँ छोड़ के आए, यहाँ आकर के पुण्य प्राप्त करें।
बताते चले राठौर का इस तरह का ये पहला बयान नहीं है। इससे पहले उन्होंने हाल ही में नए जिलों को लेकर कहा था कि छह से सात जिले खत्म करने की तैयारी है। इसके बाद राठौर पर गोपनीयता भंग करने का आरोप लगा और सियासी हलकों में चर्चा शुरू हो गई। नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली ने भी मामले को उठाया था। इसके बाद राठौर ने मामले में यू टर्न लेकर चुप्पी साध ली। तो वहीं अब डाकू के बयान के बाद भी मामला गरमाने लगा है। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहे The Nagari News. शुक्रिया।